Hello everyone, welcome back to channel. Friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम घर की वेस्ट पड़ी चीज़ों का यूज़ करके घर के कुछ ऐसे काम करने वाले हैं जो कि आपको करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और बहुत सारे पैसे भी लगते हैं। तो चलिए बिना देर के हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए देखिएगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले टिप आ जाती है किचन से रिलेटेड। यहाँ पर जब भी हम कढ़ी बनाते हैं तो बहुत लोगों को एक ही प्रॉब्लम फेस करनी होती है, वो है कढ़ी का फटना। अक्सर करके कढ़ी फट जाती है। तो आज उसी का मैं सोल्यूशन लेकर आ गई हूँ। तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, जब भी आप बेसन का घोल डालें कढ़ी में तो उसे आप लगातार चलाते हुए डालें लो फ्लेम पे। उसके बाद में उसे हाई फ्लेम पे अच्छे से बॉईल कर लीजिए और आप इसे लगातार चलाते हुए ही बॉईल कीजिएगा, बीच में छोड़िएगा नहीं। यहाँ पर जब ये बॉयल होना स्टार्ट हो जाए तो लगभग पाँच मिनट तक आप इसे बॉयल करते रहिए इसी तरीके से। फिर जब आप फ्लेम को मीडियम करने लगेंगे ना, उस टाइम पे आप इसमें नमक डालिए। जब आप उस टाइम पे इसमें नमक डालेंगे तो इसमें बिल्कुल भी फटने की कोई भी गुंजाइश नहीं रह जाती है, ये बिल्कुल भी फटेगी नहीं और बहुत ही टेस्टी सी बनके तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, अगर ये ट्रिक पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पर ये ट्रिक हमारी कूकर से रिलेटेड है। फ्रेंड्स, इस समय आपको कई जगह सुनने को मिल रहा होगा कि प्रेशर कूकर फट गया, उसमें ब्लास्ट हो गया। तो उसका क्या कारण होता है, सबसे पहले तो आप वो जान लीजिए। जब भी हम प्रेशर कूकर में कुछ भी बनाते हैं तो प्रेशर कूकर की जो एयर होती है वो जब नहीं रिलीज़ होती है, नहीं पास होती है, तब प्रेशर कूकर फटता है। और वो क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि जब भी हम प्रेशर कूकर को धुलते हैं, साफ़ करते हैं, तो उसको हम पूरा तो क्लीन कर लेते हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि जो प्रेशर कूकर में सीटी लगी होती है ना, वो एरिया आप अच्छे से क्लीन नहीं कर रहे हैं, तभी ये ऐसी शिकायत होती है, तभी ऐसा आपको सुनने को मिलता है। तो आप क्या कीजिए, आप इसे कैसे चेक करिए, सबसे पहले तो आप वो जान लीजिए। आप क्या कीजिए, प्रेशर कूकर का ढक्कन लीजिए और कुछ भी बनाने से पहले उसका, उसकी सीटी निकाल के उसके ऊपर पानी डालिए। तो देखिए पानी बहुत आसानी से गिर रहा है, आप देख सकते हैं मेरे हाथ पे भी मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए पानी बहुत ही आसानी से गिर रहा है। इसका मतलब है कि ये जो हमारा सीटी वाला एरिया है ना, ये बहुत ही बढ़िया से क्लीन है। इसमें जो आपको छोटे-छोटे से छेद दिख रहे हैं ना, उसमें कभी-कभी जब आप कुछ बनाते हैं तो फंस जाता है, जिसकी वजह से कि वो जाम हो जाता है। तो किसी भी पतली डंडी से या किसी भी चीज़ से इसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए। ये ट्रिक बहुत ही काम की है, ज़रूर यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं नेक्स्ट टिप। तो फ्रेंड्स, कोल्ड ड्रिंक जब भी घर में आती है ना तो थोड़ी बहुत बची जाती है, तो अक्सर इसे लोग फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत ही काम की चीज़ है। ये आपके किचन में काफ़ी चीज़ों को क्लीन करने के काम आती है। यहाँ तक कि जो डार्क कलर के कपड़े होते हैं, अगर उसमें कोई दाग धब्बे लग जाते हैं तो वो भी क्लीन हो सकते हैं। तो चलिए आज मैं इससे एक चीज़ आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। यहाँ पे देखिए ये तवा है और आप देख सकते हैं कि इस तवे में कितनी ज़्यादा गंदगी है, मतलब कि इस पर तेल और जो है काफ़ी चिपक गया है, जल गया है और ये जल्दी नहीं निकलता, ये सभी लेडीज़ों को पता है। तो इसको निकालने के लिए आप क्या कीजिए, सबसे पहले तो तवे को हल्का गुनगुना ही रहे तभी उसके ऊपर आप डाल दीजिए थोड़ा सा खाने वाला सोडा, जो बेकिंग सोडा होता है वही डालना है, और थोड़ा सा आपको दो पिंच के लगभग डाल देना है नमक। इन दोनों को डालने के बाद आपको डाल देना है कोल्ड ड्रिंक, जो हमने कोल्ड ड्रिंक ली है। तो यहाँ पर देखिए ये इंस्टेंट सफाई है, इसलिए मैं इसे इसमें थोड़ा ही डाल रही हूँ, मतलब कि सिर्फ पाँच मिनट के अंदर हम अपने तवे को साफ़ करके रेडी करेंगे। यहाँ पे इसके ऊपर मैं न्यूज़पेपर डाल दे रही हूँ कोल्ड ड्रिंक डालने के बाद, और गैस की फ्लेम ऑफ है, गैस की फ्लेम ऑन बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे पराठे सेकने के बाद मैंने तवे को ठंडा करके थोड़ा सा गुनगुना तवा था तभी ये प्रोसेस किया है। अब ये सारा न्यूज़पेपर इसके ऊपर हम फैला देंगे अच्छे से। आप देख पा रहे होंगे मैं हाथ से कर रही हूँ, इसका मतलब कि तवा ठंडा है। गरम तवे में कभी भी कोई भी सफाई मत कीजिएगा, कोई भी पानी वगैरह मत डालिएगा। अब यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैंने इसके ऊपर अच्छे से पेपर को फैला दिया। अब इसे दो मिनट के लिए आप इसी तरीके से छोड़ दीजिए। ज़्यादा टाइम हो तो आप ज़्यादा टाइम के लिए भी छोड़ सकते हैं। तो ये देखिए दो ही मिनट में आप देख सकते हैं कि इसकी जो चिकनाहट है वो कम हो चुकी है और लगभग ये थर्टी परसेंट अपने आप ही साफ़ हो गया है, थर्टी टू फोर्टी परसेंट। अब मैं क्या करूँगी, अब मैं आपको इसे क्लीन करके दिखाऊँगी। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो पेपर है ये निकाल के फेंक देना है, इसका कोई काम अभी हमें नहीं है। ये सारा न्यूज़पेपर देख सकते हैं आप लोग किस तरीके से गल चुका है, इसे फेंक देना है। उसके बाद में आप तवे को भी देख सकते हैं कि ये पहले से काफ़ी क्लीन दिख रहा होगा आपको। यहाँ पर आप चाहें तो उसी टाइम पर डिटर्जेंट या फिर जो भी आप यूज़ करते हैं बर्तन धुलने के लिए कोई भी डिश वॉश, आप उसे डाल सकते हैं। मैंने नहीं डाला था। अब यहाँ पे मैं डाल दूँगी थोड़ा सा डिटर्जेंट और उसके बाद में इसे मैं आपको साफ़ करके दिखाऊँ दिखाऊँगी। बस आपको हल्के हल्के से इसे इस तरीके से रब करना है स्क्रबर से और ये बहुत ही जल्दी क्लीन हो जाता है। और अगर आपको ये मेहनत भी नहीं करनी है तो आप क्या कीजिए, एक कोई बड़ा सा बर्तन लीजिए, पतीला लीजिए, उसमें कोल्ड ड्रिंक को डाल दीजिए, लेकिन फिर आपको कोल्ड ड्रिंक ज़्यादा डालनी पड़ेगी और इसे आप भर के रात भर के लिए छोड़ दीजिए और उसमें हल्का सा सोडा, नमक, डिटर्जेंट ज़रूर डाल दीजिएगा। फिर आप सुबह देखेंगे बिल्कुल भी आपको घिसना नहीं पड़ेगा, तवा अपने आप ही साफ़ हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मैंने हल्का ही घिसा है और आप देख सकते हैं कि तवा हमारा कितना बढ़िया साफ़ हो चुका है। अब मैं आपको इसे वॉश करके दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखिए मैं इसे धुल रही हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो भी गंदगी थी, जो भी ज़िद्दी इसके ऊपर दाग लगे हुए थे ना ऑयल वगैरह के, जो भी ऑयल जला था वो सब निकल गया है। बहुत ही कम मेहनत में बहुत ही जल्दी बहुत ही आसानी से ऐसा आप साफ़ कर पाएंगे, सिर्फ और सिर्फ कोल्ड ड्रिंक की हेल्प की वजह से। यहाँ पर देखिए तवा अच्छे से साफ़ हो गया है। अब आप इसे किसी भी सूखे कपड़े से पोंछ लीजिए और फिर आप चाहे तो इसे यूज़ कीजिए। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी ऐसी यूज़फुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.